इस वीडियो में हम लोग इस बार बोर्ड एक्जाम में हिंदी के किर्तिका भुक से आने वाली सभी स्टोरी का one short revision करेंगे तो सबसे पहला जो हमारा इसका इस्टोरी आजाता है वो है हमारा माता का आचल तो माता के आचल चेप्टर से हम लोग इसका revision start करते हैं तो माता का अचल नामक पाठ से में जो लेखक जो है अपने माता पिता के इसने हो और सरारतों से भने अपने बचपन को याद करते हैं। बच्पन में उनका नाम तारकेश्वर था, पिता उनके साथ अपने साथ सुलाते थे, उस उभा उठाते और नहलाते धुलाते थे, साथी पूजा करने के लिए साथ में ही बैठाते थे, और सिबजी के जैसा यहां लिलात पर तिलक लगाया करते थे, और उसके बाद भभूत तो बगेरा लगा दिया करते थे जिससे वो भोला नाथ लगने लगते थे यानि सिबजी लगने लगते थे भोला बबा लगने लगते थे तो इसलिए उनको भोला नाथ भी कह देते थे सब लोग और खुस कर देते थे लेखक आइने में बरे बालों के साथ अपने तिलक लगा चहरा देखते तो पिता मुस्वर फराने लगते और मुस्पुराने लगते और सरमाज आते थे पूजा के बाद पिताजी उन्हें कंदे पर बैठाकर गंगा में मचलियों को दाना खिलाने के लिए ले जाते थे और राम नाम लिखी पर्चियों पे लिप्ची आटा की गोलियां गंगा में डालकर लोटते हुए उन्हें रास्ते में परने वाली डालों पर जो है पेर की जालियों पर जुला जुलाया भी करते थे ये ग्राम संस्किर्टी से पूरे तरह से चेप्टर कनेक्टेड है पूरे गाओं की चीजों को ये बताया गया है इस चेप्टर में ध्यान लगएगा उसके बाद जो है घर आकर जब वे अपने साथ खाना खिलाते तो मा को कौर छो का डर बताती वो उसे उरने से पहले ही खा लेते थे मतलब जैसे के माली ये वला है अगर इने का यह खाएगा तो कवा लेकर के उर जाएगा जैसे ही अब कवा lak ऊडएगा जोड़ेगा कि बस पटाक से वो खा लेते थे मतलब बच्चों को जैसे खाना खिलाया ज और Qoda टोपी पहना कर छोटी में फूलदार लट्टु लगादेती थी बुरी नजर से बचानी के लिए काजल की बिंदी यहां पे काजल की बिंदी भी लगादेती थी और पिता के पास छोड़ देती थी वहाँ खरे, अपने मित्रों को देखकर, वह रोना धोना भूल करके, फिर से खेल में लग जाते थे, इसके बाद जो है, पिताजी उसको बहुत लार करते थे, वह कभी उनके हाथ को चूम लेते थे, कभी कभी दारी मुच गरा देते थे, इसे बच्चा को, उसके बाद जो है, कुस् 2300 बार बार जो है हार जाते थे घर के सामने ही खेले जाने वाले मिठाई की दुकान के खेल में 2–4 गोरक पुरिये पैसे देकर सामिल हो जाते थे घरवंदे के खेल में खाने बाले की पंक्तिया में आखणी छुप्के से बैठ जाने पर लोगों को खाने से पहले ही उठा दिया जाता तो वे पूछते थे कि भोजन फिर कब मिलेगा मतलब यह कोमेडियल टाइप का उस परकार से जिसे बच्पन का खेल होता है उसमें जो है खाना खिलाने के लिए से बैठाता था जो है पेर पौधा का पत्ता त मतलब जैसे पंगत में होता है ना कि पूरी अगर घट गया है तो फिर बोलते हैं कि द्रो बैठे हुए है को खेनाएगा पूरी यह सब चीज पूछते हैं तो वह इसे ही वहाँ पर भी होता था क्वमेडिय चुपके से बैठ जाने पर लोगों को खाने से पहले उठा दिय मतलब जब दुलहन की बिदाई होती तो वहाँ पे पालकी जो हुआ करता था वो चूहे दानी जो मच compelling होता है उसमें ढककर के ले उठा करके जाया जाता था तो पिटाजी जो थे लेखके ऐसे करके मचहरदानी को ऊपर उठाकर के दुलहन का जहरा देखते थे तो सब बच्चा सरमा हजाता था मुस्कुरा कर हसने लगता था सब बच्चा और बच्चों को हसने लगता था खेती के खेल में फसल आने पर पूषते की खेती कैसी रही लेखक मित्रों के साथ आस-पास के छोटे मोटे समान को जुटा कर इतनी रूची से खेलते कि उनके खेलों को देखकर सभी खुस हो जाते थे और उसके बाद जो है तिबारी के नाम के जान पहचान वाले एक बुढ़े को मुसन तिबारी जो है उनका मजाक उराना और आंधी आने पर लोक गीत गाना मतलब इ इक लाए लोग तोहने के लिए आम तोहने के लिए गए हैं किया जो भुर्भा बैमान मांगे उनका चोखा कहती हैं मितरो की आदत बन गई थी एक बार मुसन तिवारी का मजाक उराने पर ध्यापक ने लेखक को खूँब पीठ आई वह बहाग गए थे school से दबार रहा था तो बहाग गए one school planning कर दिया उसके बाद लेक्षक असे उठा अजी बढ़िया न pass भ़र करके आज आज आते हैं और भर लेक्र के आते हैं तो फिर ले कि जो है अपने मित्रों के साथ मिलते हैं तो यह रोना दोना भूल करके फिर उसके साथ खेलने जल जाते हैं तो एक बार की बात ऐसा होता है कि जब यह खेलने के लिए खेलने के दोरान ही खेत में खेल रहे होते हैं तो खेत में चुहा बगेरा जो लगा होता है तो मिट्टी का धेर लगा देता है अब वहाँ पे बील बगेरा किये रहता है तो लोग को लगा चुहा ही होगा तो मिट्टी का धेर में जो है वहाँ पे क्या करने लगते हैं पानी डालने लगते हैं अब पानी डालने लगे वह पर तो पानी डालने के करम में हुआ क्या कि आसबास में पानी डाले ना तो चुहा तो नहीं निकला लेकिन यह सांप निकल गया बाहर में अब इसको लग गया डर बहुत जादा डर इतना जादा लगा इनका दोस्त बगेरा ये सब लोग एकदम दोड़ते पढ़ते भागते एकदम लहू लुहान हो गए काटा कहीं पर गरा कहीं सिसा कुछ भी गरते होते एकदम वह सहीं चोट फोट लगाते आए और बाहर में उनके पिताजी बैठे हुए थे वो अपने पिताजी के पास नहीं गए पिताजी के पास ना जाकर के वो सिधे मम्मी के पास जाते हैं म माता के पास जाते हैं और माता की गोद में जाकर के सो जाते हैं इतना जादा डर चुके होते हैं कि उनको माता के पास जादा सुरक्षा महसूस हुई जब कि पिताजी से साथ जादा समय बिताते थे फिर भी माता के साथ जादा सुरक्षा महसूस हुई और माता जो है मम्मी ज कि लेखक को भले ही मतलब पिताजी से बहुत जादा लगाब था समय जादा बैतीत करते थे लेकिन जब उस परकार की घवराहट हुई तो बाद में ये भी देखने को मिला कि उस बच्चे को उस लेखक को जो है माता से कितना लगाब था मम्मी से कितना लगाब था कि सुरक्षा के लिए वो मम्मी के पास ही गई इतना घवराहट वाली इस्थिती में पिता के पास ना जाकर के माता के पास ही गई तो एक माता और बेटे के बीचे अनन्त जो प्रेम का कनेक्शन होता है ये चीज़ को दर्साता है और इसी कारण से और चेप्तर का नाम माता का आचल दी आ गया तो इस परकार से आपका ये चेप्तर हो जाता है समाव तब आब हम लोग चलते ह painful पर इसका next story पर अगले Story पर अगला Story है हमारा साना साना हांत जोरी साना साना का मतलब है चोटा चोटा और हांत जोरी मतलब चोटे-चोटे हाथ को जोर करके प्रार्थना करते हैं ये सिक्किम के लोगों की प्रार्थना है आगे देखेंगे कि क्या प्रार्थना है चोटे-चोटे हाथ को जोर करके तो इसमें जो है लेखी का जो है वो सिक्किम की राजधानी गंग टोग घुमने के लिए गई है और रात में धलान पर सितारों की जगमगाती जालर ने उन्हें इतना समोहित किया है कि वह उसी दिन सुबह एक नेपाली युवती से सीखी प्रार्थना यानि साना साना हाथ जो बोल रही थी मेरे सारे जीवन अच्छाईयों के लिए समर्पित हो दोनों हाथ को जोर करके वो बोलती थी कि मेरे सारी जीवन अच्छाईयों के लिए समर्पित हो करने लगी अगले दिन मौसम सापना होने के कारण लेखी का कंचन जंगा की चोटी पर नहीं चोटी तो नहीं देख सकी परंतु धेरों ख फांग देखने अपनी सहयात्री मनी और गाइड जीतेन नारगे जो थे वो गाइड थे जो टुरिस्ट गाइड जो घुमा रहे थे और उनके साथ जो एक मित्र आई थी वो थी मनी नाम करके उनके साथ रवाना हुई वहां के लोग बहुत धर्म को बहुत ज़्यादा मानते ना उसके बाद जो है कि धर गया बहुत अनुवाई मानते हैं रास्ते में उन्हें बहुत अनुवाई की अनुवाई का मतलब होता है इसे उनके बहुत सिस्यों की लगाई सपेद और रंगीन जहारियां जहारियां दिखाई दिखाई दे कि भी लोग एस्टॉक नामक अस् वहीं लपेचा लेपचा और भाटिया जातियों का सांती कारिय अस्थल भी देखा एक कुटिया में पापों को धोने वाला प्रेयर विल देखा उसके बाद जो है पापों को धोने वाला प्रेयर विल जहां प्रार्थना करता है आदमी वो चीज है उफचाई पर चड़ते वे धिरे धिरे लेखिका को अस्थानिया लोगों का दिखना बंद हो गया नीचे घर तास के पत्तों जैसे छोटे छोटे दिख रहेते हैं मतलब हाइट पर जितना जाएगा ना पहारी वाले लाके में नीचे का चीज उतना ही जादा छोटा दिखने लगेगा आपको रास्ते सक्रे और घुमाओदार होने लगे मतलब उपर में जाने का जो रास्ता होता है ने यह में लिए ऐसे सर्कूलर घुमा घुमा करके दिया जाता है यह देखिएगा गहराईया खायया बादलों से बरी ती हरियालिओं के बीच कहीं कहीं खिले फूल भी थे हिमालय की सुंदर्ता ने यात्रियों को प्रभावित किया और उब प्रार्थना के लोक गीत गाने लगे थे मतलब वहां कि सुन्दरता के बारे में यहां पे वर्नल किया जा रहा है कि कितना सुन्दर वो माहूल था चांदी की तरह चमकती तिस्ता नदी लगातार सिली गुरी के साथ साथ चल रही थी मतलब तिस्ता नदी जो है सिली गुरी से जो दिखी थी इनको लगतार पेरलली चल रही थी तो इनको लग रहा है साथ साथ चल रही थी मतलब वहां पर से लगतार बहजो रही थी नदी वो चीज है प्रसन लेखिका ने भी हिमाले को सलामी देनी चाही थी कि जीप चलती जहरने की कलकल और ठंधक ने लेखिका के मन की सारी दुरभावनाओं को खत्म कर दिया, सत्य और सुन्दरे की अनुभोती से वह भाभुखोठी, आगे बढ़ने प्रबादलों की लुका छुपी के बिच हिमाले की सोभा, हरे, पीले और कहीं पत्थरीले रूप में फिर तो तिनके जैसा लगने लगा था, मतलब एक्दम तुरंत तुरंत जो ये पूरा का पूरा सेनेरियो ही बदल रहा था, प्राकृतिक दिरिश्च ही बदल रहा था, तो लेखिका ये सारा चीज जो है, वो क्या चीज दिखने लगा, पूरा का पूरा अपना जो अस्तित्व तो ये दोहराती है ये चीज़ जब प्राकिर्टिक नेचर को पूरे बढ़ियां से नजदीक से देखती है तब जाकर के उसके बाद क्या होता है लेखिका ने बच्चों को पीट पर बांदे सकरे रास्तों को फुल्दानों के चारे चैरी करती पहारी इस्तिरियों को देखा मतलब यह है कि वहाँ पहारी इस्तिरी थी अपने बच्चों को पीट पर बांदी हुई थी और उसके बाद सकरे रास्तों से वो जो है जा रही थी तो उनको देखता है चाय बगानों में काम करने वाली इस्तिरिया को भी देखा साथ आथ साल के ऐसे बच्चों को दिखे ऐसे बच्चे को दिखाए जो तीन सारे तीन किलो मीटर की चड़ाई पइदल चरकर पढ़ने के लिए विद्धेले जाते हैं जंगल से लड़की जंगल से लकरी काचकर लाने पानी भारने और मवेसियों को चराने के काम में इस्तरियों के साथ जुरे बचों को देखकर लेखेगा कि पहारी जीवन की कठिनाईईओं का अहसास हुआ मतलब जो पहार पे रहते होंगे सोचिए कितना कठिनाई होता होगा उपर रहते हैं नीचे सारा चीज लाने के लिए जाना पड़ता होगा नीचे रहते होगे कुछ चीज के तलास में उपर जाना पड़ता होगा तो कितना जादा कठिनाई बार बार पानी की तलास में इधर उधर तो इतना जादा प्रेसानी होता होगा सारे लोगों को वहाँ पे यह चीज है इसके बाद जो है उसे लगा कि मैदान की तुलना में पहारों में भूख, मोत, देंता देंता का मतलब गरीबी और जिन्दा रहने को लेकर के जो संघर्स है वो बहुत ही जादा है बास्तम में यह जादा है रास्ते में कई जगह साथानी प्रुबग चलने के निर्देश लेकर हुए थे क्योंकि रास्ता बहुत ही कतरमा था यूम ठांग जाते हुए लेकर का को रात लायूंग की सांती बस्ती में बितानी परी वहाँ उसने यह विचार किया कि मनुस्स ने प्राकृति की ले, ताल और गती को विगार कर बहुत बरा अपराद किया है बर्फ देखने के इच्छा लायूक में भी पूरी ना होने के कारण 500 फीट उचाई पर काटाओं यानि भारत का स्विटजर लेंड काटाओं का भारत का स्विटजर लेंड बोला जाता है जहां पे बर्फ बगेरा हारदम गिरते रहता है वहाँ जाने का निस्या किया क्योंकि इन लोगों को बर्फ देखना था और बर्फ वहाँ था नहीं त चांदी से चमक रहे थे, घुटनों तक बर्फ जमीन पर बिछी हुई थी और गिर भी रही थे, यात्री आनंद उठाने लगे लेखिका की मित्रों ने कटाओं को सुजर्जर लेंड से भी अधिक उचाई पर बताया, मतलब ये बताई कि सुजर्जर लेंड जितना उचा है इससे जादा उचा पर हमारा भारत का कटाओं है, लेखिका ने भी उसे सुन्दर दिरिष्ट को हिर्दय में समा लिया, वह अध्यात मिक्ता से जुर जुर गई थी, वह विचार करने लगी कि साइद ऐसी ही सुन्दरता से प्रेडित होकर रिष्यों ने वैदों की होंगे, यह विचार करने लगी कि साइद ऐसी ही सुन्दरता से प्रेडित होकर के वेद लिखे होंगे, वो जीवन के सत्यों को खोजा होगा, उसके बाद मनी ने हीम सिखरों को एसिया का जल अस्तंब बताया, करकराती ठंड में पहरा देते, पोजियों की कर्तब प्रों ने फुलो की घाटी को भी देखा, यूंधां कर चाओ जैसी सुन्दर नहीं था, वहाँ एक सिक्किमी इस्तिरी ने अपना पढ़िचय जब इंडियन कह कर दिया तो लेखी का बहुत खुस हो गई, रीजन क्या था, इसके पीछे सिक्किम जो है ना पहले भारत का हि पहले नहीं हुआ करता था, सिक्किम के जो राजा थे जब उसको चीन के दारा प्रतारित किया जाने लगा था, तो वो क्या बोले पंडित जवाहलाल नहरू से, कि हमको जो है भारत की मदद की ज़रोत है, तो पंडित जवाहलाल नहरू सर्थ ये रखे कि आप भारत की लेकिन आपको हमारे भारत में सामिल होना परेगा तो सिक्किन के जो राजा थे ये बोले कि हमको डैकली सामिल नहीं होना है हमको पहले भारत को जानने का परमिसन देजिए हम देखेंगे भारत कैसा है भारत के लोग कैसे है वहां विचार कैसा है फिर सोचेंगे कि सामिल मतलब हमारे देश में महमानों को बहुत सम्मान दिया जाता है नहीं करते हैं मेरे देश में महमानों को भगवान कहा जाता है तो इतना जादा रिस्पेक्ट देख करके सिक्किम के राजा बहुत खुस हुए और अंति में समझा होता कि और सिक्किम को भारत का अंग माना जाने लगा तो सिक्किम के लोग भी जब इंडियन खुद को कहते हैं तो ये बड़ा गर्ब होता है कि सिक्किम के लोग भी अब दिल से खुद को भारतिये महनते हैं इस बज़ा से लेखी का बहुत ज्यादा खुस हुई, तो लेखी का खुस हुई, रास्ते में गाइड नारगे ने चंदिनी रात में भोकने वाले कुट्ते दिखाए, गुरु नानक के पदचिन्नों वाला एक ऐसा पत्थर दिखाया, जहां कभी उनकी थाली से चावल छीट कर बाहर गिर गए थे, खेदूम नाम का एक किलो मीटर का एक ऐसा छेत्र भी दिखाया, जहां देवी देवताओं का निवास माना जाता है, वहां पे नारगे ने पहारियों के पहारों, नदियों, जहरने और नदियों के प्रति पुझ्य भाव की भी जानकारी दी कप्तान सेखर दत्ता के सुझाव पर गंगतों के प्रियाटन अस्थल बनने और नए रास्तों के साथ नए अस्थनों की खोज की प्रियास के लिए भी जानकारी दिये, तो इस परकार से ये चला था और लेकी का भी जुद थी, लेकी का भी चाह रही थी कि इन चीजों के इन सारे दिरिश्टों को अपने मुबाइल फोन के कैमरे में कैद कर ले, लेकिन फिर वो सोची कि कैमरे में कैद करने से ज्यादा बहतर है कि कैमरे, अभी कैमरा निकालेंगे, मुबाइल निकालें, कैमरा में कैद करते रह जाएंगे, और प्राकृतिक का जो असली संदर है, वो मु क्रितिक दिरिश्चों को बास्तम में फील करेंगी उसको वो ना कि कैमरा में उतारेगी इस परकार से वो अपनी पूरी जो है प्रियतन यात्रा यात्रा पूरी करी थी ठीक तो ये स्टोरी भी आपका हो गया खतम अब इसका सबसे अंतिमे स्टोरी हम लोग देखते हैं छोट इसी समस्याएं हैं जिसकी बज़ा से इनको लिखना पड़ता है क्या प्रोब्लम से इसे हैं तो यहां सुरवात होता है लेखक लिखने के लिए विवस हैं मतलब मजूर है अपनी लिखने की विवस्ता पर विचार करके जानना चाहते हैं कि वह क्यों लिखते हैं वह लेख लेखक के अनुसार लिखे बिना लिखने के कारण को नहीं जाना जा सकता। लिखकर ही लिखने की विवस्ता से मुक्थ हुआ जा सकता है और लेखन को समझा और पहचाना जा सकता है। लेखक के अनुसार सभी लेखकों को किरतिकार अत्वा रचना कार नहीं कहा जा सकता। एक रचना कार आंतरिक द्रिप्त चेतना से प्रभावित होकर ही रचना करता है। अलग लेबल एक अलग अस्तर होगा आपका और फिर वो आपका ओहदा बरहेगा। ये चीज़ बताते हैं। कभी कभी बाहरी द्रिप्त होने पर रचना लिखी जा सकते हैं। मतलब ये कहते हैं कि हम पर कोई परेसर बनाएगा कि आप लिखिये तभी लिखेंगे। मतलब हमको खुद ऐसा बनना चाहिए कि हम अगर लिखना चाहरे तो अपनी स्वतनत्ता से लिखेंगे। हम जो लिखना चाहते हैं वो लिखेंगे। किसी के दबाब में आकर के कोई भी चीज नहीं लिखेंगे। अइसा कहना इनका है। दबाब के होने पर भी उसे वसा उसमें वसा कृतिकार उसके प्रभाविद नहीं होता। वह अपनी द्रिप्त चेतना सही प्रिरित होकर लिखता है। लेखक के नुसार कृति का आधार मनुस्य की भीतरी विवस्ता है। प्रितकार होकर भी लेखक के लिए भीतरी विवस्ता को समझना कठिन होता है। मतलब लिखने में क्या मजबूरियां रहती होंगी इसको समझना बहुत जादा कठिन होता है कि कोई किस प्रभाब में कौन क्या लिख रहा है यह चीज अता इसे वह अपनी कविता हीरो सीमा के माध्यम से समझाता है समझाते हैं लेखा कपनी कविता को यह कहतना चाहते हैं कि विजियान का विजार्थी होने के कारण उसे रेडियो धर्मी प्रभावों के बारे में पता है कि रेडियेसंस की बज़े से क्या नुकसान होता है हीरो सीमा पर अनुबम यानि के टम बम के बिसफोट ने उसे प्रभावित किया और उसे कुछ लेख के लिए लिखा भारत की पुरबी सीमा पर होई युद्ध के समय सेनवकों को मचली की अब सकता पड़ी थी मचलियों के अब सकता परी थे, उन्हें समुद्र में बम फेके, इस से हजारों मचलियां मर गई, उसके बाद जीवों ने इस नास से लेखकों को गहरा दुख पहुंचाया, मतलब समाज में कोई भी चीज अगर गलत खुरा या कोई भी चीज देखा आप रहे हैं, तो उस च पिरित देखकर, वह कराह उठे भारत के समुद्री जीवों के नास से जुरी, उनकी संबेदना हिरो सिमा में पिरित को देखकर और गहरा हो गई, एक दिन उसने सरक पर चलते हुए एक पत्थर पर, रेडियो धार्मिक से प्रभावित एक मानव आकिरतिक की मातरा चाया दे पीरा घनी भूत हो उठी, अनुबम विस्फोटक की पीरा पुनाजी उठी, मतलब वो जो देखते हैं ना वहां पे विस्फोटक की जब जपान गए थे, तो अभी भी वो देखते हैं कि एटम बम का परभाव अभी तक जपान पर है, अभी भी बच्चे वहां पे अपाहि हो जाते हैं, बम विस्फोटक की अनुबुती परत्यक्ष हो गई, संबेदना ने उन्हें कल्पना सिल बनाया और आत्मा से अनुभवो को महसूस कराया, उसकी अनुभुती आंतरिक थी, वह विवस हो थे, अनुभुती की जो लंता था, भारत आने पर एक दिन अचानक रे कविता के रूप में ढ़ल गई, मतलब ये सब सोच ही रहे थे, तो एक बार रेल से यात्रा कर रहे थे, और जैनरली जो साहित्यकार होते हैं, जहें हो हिंदी के हो, जहें हो इंगलिस के हो, ये लोग हमेशा किसना किसी खायाल में ही डूबे रहते हैं, कुछना कुछ सोचत के वहाँ पर से एक कविता हैं लिख दिये, जिसका नाम हीरो सीमा है, और एक किर्ती के रूप में सामने आ गई, लेखक अपनी उस भीतरी विवस्ता से मुक्त हो गया और ततस्ट होकर उसे देखने के लिए, उसे देखने के लिए, समझने की कोशिस करने लगे, लेखक के अनुषार अनुभूती की जलततता ही लिखने का कारण बनती है, इस्थिती या व्यक्ती की परत्यक्षता अत्वा निकरता नहीं, मतलब ये चीज है कि व्यक्ती अपने जीवन में जो भी चीज आस पास देखता है, जो भी चीज को महसूस करता है, असली में लेखन की जो क पितते हुए किसी पर कुछ गुजरते हुए देख रहे होते हैं तो असली में हमारा जो विवस्ता होता है असली में जो हमारी चिंता होती है वही होती है और उसी से हम लोग कुछ भी लिख सकते हैं ये नहीं कि कोई बाहर से कुछ दवाब डालेगा तभी हम लिखेंगे हम अ एक नया लेखन को एक दिशा इस कहानी का उद्देश से ये था कि कोई वो लोग जो confusion में हैं कि क्या लिखें, कहां से लिखना शुरू करें, कोई बोलेगा तब क्या करें, ये करें, तो उनको एक clear करता है ये story कि अगर आप लिखना चाहें तो आप अपने आसपास के करके भी लिख सकते हैं जरूरी नहीं है कोई अपको suggest करेगा तब ही आप लिखिएगा, या फिर जो है, जो कोई बाहर से दबाब देगा, तभी आप लिखेगा, आप जहाँ हैं, जैसे हैं, जी सबस्था में हैं, उसी तरीका से जो है, आप लिखना शुरू कर सकते हैं, आप अपने आसपास के माहोल को देखिए, क्या समाज में हो रहा है, उस मुद्दा को उठा करके, इस से पहले जो है, उसके अलाबा आपको पूरा 26 का पोयम बता चुके हैं, तो पूरा 36 भूक कंप्लीट हो गया, ये किरतिका भूक कंप्लीट हो गया, उमीद है, आप लोग ये तीनों वीडियो अच्छे से देख लिजेगा, अगला वीडियो हमारा हिन्दी ग्रामर पर आएगा और वो बहुत ही सौर्ट में सारे चीजों का ट्रीक के साथ बताया वा रहेगा कि किस परकार से grammar के questions को deal करना है और आप समझना शुरू भी कर दीजेगा सारा चीज बनना भी आपसे शुरू हो जाएगा तो हम लोग जो है देखते हैं next वीडियो में grammar का तब तक इस complete कर लिजे तो मिलते हैं हम लोग next वीडियो में